At a first glance अगर इस चीज को देखा जाए कि James and Mary love each other one another तो मैं zero roots से अगर कहना चाहूं तो जिसको कुछ नहीं आता उसके लिए दोनों answers सही हैं Each other हिंदी डिक्षेरी में देखा एक दूसरे के लिए सही है James and Mary love each other One another जब डिक्षेरी में देखोगे वहाँ भी एक दूसरा लिखा मिलेगा Hindi में तो नहीं होते हैं कि एक तीसरा, एक चौथा, एक पाँचवा तो वो भी सही है नमशकार, this is Kabildeev Sharma and welcome to my YouTube channel English by Kabildeev Sharma This is the 17th video of pronouns और इससे पहले हमने personal pronoun, demonstrative pronoun, interrogative pronoun relative pronoun, indefinite pronoun, distributive pronoun और पिछले दो वीडियो में reflexive और emphatic pronouns को discuss किया As I have said कि this is the 17th video and the second last video before we finish pronouns और आप सब में से कई लोकों के comments के सार जिस तरह आपने नाउन का test paper solve कराया है वैसे सारे parts of speech के test paper solve करायेगा is going to be ready, has already been ready I would say और इस वीडियो के बाद में उसे upload भी जरूर करूंगा और pronoun के सारे questions जितने जिस exams में आये हैं बहुत बहुत अलग varieties के साथ shall be available to you लेकिन हाँ उससे पहले जो कुछ रह गया है उससे finish कर लेते हैं इसे हम लोग reciprocal भी कहते होंगे in terms of Oxford उसका correct pronunciation reciprocal sound में जाता है reciprocal तो ठीक है मैं उसे reciprocal कहूं आपके लिए easy होगा सुनने में और या फिर precisely उससे reciprocal कहूं आप थोड़ा understand कीजएगा what do we think about reciprocal term in general तो जब भी हम reciprocal meaning दिखाते हैं ये एक तरह से mutual understanding mutual understanding को दिखाता है mutual relationship को represent कर पाता है इस बात को कुछ example से समझा जा सकता है जैसे हम लोग एक दूसरे की मदद करते हैं अब एक दूसरे को कहने से कई लोग हो सकते हैं कई बार Hindi language के according जितनी थोड़ी बहुत बोलचाल की भाषा आती है I do not know grammar of Hindi बट हाँ जतना आप और हम जानते हैं in terms of general native speakers of Hindi हम लोग एक दूसरे के लिए तो इस्तमाल करते हैं क्या हम एक तीसरे के लिए इस्तमाल करते हैं आशारता हूं नहीं कि हम दो लोगों को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए fine हम तीन लोगों को एक तीसरे की मदद करनी चाहिए और हम पचास लोगों को एक पचासों के साथ रहना चाहिए हिंदी इस तरह अलाव नहीं करती बढ़ हाँ, English में terms हैं जो differentiate करते हैं कि कब हम दो के बारे में बात कर रहे हैं और कब दो से जादा के बारे में अब मुझे याद आया, अभी-भी जब हमने indefinite pronoun पढ़े थे और distributed pronoun पढ़े थे जिसमें कुछ terms थे any, all, both, none, neither, either, remember मैंने आपसे वहाँ भी कहा था कि language में English language में precisely दो के लिए अलग rules चलते हैं और दो से जादा के लग आपको याद होगा शायद उन दिनों भी मैंने यही example दिया था जब between का use करते हैं जो अभी तक हमने पढ़ा नहीं है prepositions हैं बहुत आगे पढ़ेंगे but between का use दो के लिए करते हैं और among का use दो से जादा के लिए किया जाता है same pattern, both का use दो के लिए all जादा के लिए either दो के लिए, any जादा के लिए none दो के लिए और neither, दो के लिए हमेशा इस्तमाल करते हैं ऐसे सारे variations आप एक बार वापस देखें English में दो reciprocal pronounce होते हैं that are to show mutual understanding or relationship or whatever each other and one another I repeat, each other and one another and the basic difference between these two is मैं जाते वक्त इस वीडियो के लास्ट में आपको advanced part भी दिखाऊंगा लेकिन हाल-फिलाल सुनियेगा each other का इस्तमाल दो के लिए करते हैं और one another का इस्तमाल दो से जादा के लिए किया जाता है I repeat, जब हम दो लोगों की बात करना चाहें तो उस case में preference each other को जाता है और जब दो से जादा की बात हो तो वहाँ पर हमेशा one another को prefer करते हैं इस बात को ऐसे ही समझा जा सकता है कि each and other other का इस्तमाल जादा तर दूसरे के लिए किया जाता है तीसरे, चौथे, पांचवे के लिए नहीं मुझे आता जब हम स्कूल में कभी wonders of science का ऐसे लिखते थे आशा करता हूँ आपने भी शायद लिखा होगा कभी तो वहाँ पर हम यह किसी भी चीज में जब हम किसी के pros and cons दिखाते हैं अच्छाईयां, बुराईयां, advantages and disadvantages mention करते हैं तो हमेशा इसी तरह बात की जाती है कि एक हाथ पर इसकी अच्छाईयां है on the other hand I hope so आपने यह चीज ज़रूर सुनी होगी on the other hand तो other hand दूसरा हो सकता है तीन चार पाँच हाथ नहीं होते हमारे other in general हमेशा ही दो के लिए represent करता है और थोड़ी सी reasoning इस्तवाल करें common sense याद रखने के लिए other की spelling another की spelling में article mention है यह मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ जिसे आप याद रखें another इसमें other तो है बट उसके साथ article भी mention है तो ऐसा नहीं लग रहा दो तो वो पहले से है article एक को दिखाता है एक तरह से तीन हो गए आए दिखते हैं मैं इन बातों को क्या कहा बट हाँ प्लीज ध्यान रखें reciprocal शब्द का मतलब है to show mutual understanding और mutual relationship जहाँ पर हम पारम पर एक समझ दिखाते हैं या फिर understanding का जिक्र करते हैं वो reciprocal term को दिखाता है और भाशा के होने के नाते चीजें दो भी हो सकती है दो से जादा भी हो सकती है तो जब आप specifically दो के लिए mention करना चाहें use each other और अब जब दो से जादा की बात की जाए वहाँ पर आप one another का use करें कैसे पहले इन terms को देखकर इनके example mark करते हैं now look at these terms okay as I stated कि जब भी आप each other का use करें यह हमेशा दो के लिए होना चाहिए और जब आप one another use करें must be used for more than two why so आप इनको common sense से कही की चीज़ों को हम अपने हिसाब से याद करते हैं grammar किनी words को क्या देती है मुझे नहीं पता लेकिन अगर वो word मेरी मात्र भाषा में या कहीं न कहीं मुझे से relate होता है तो मेरा याद रखने का तरीका तो मेरे पास है जब हम use करेंगे तो grammatical कर सकते हैं मैंने ऐसे याद रखता हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी ध्यान रखें when we use the word other जैसा आप से भी कहा हमेशा यह दो को दिखाता है तो each हो गया पहला हर एक प्रत्येक और other हमेशा दो को represent करता है must be used for two fine but इसको ऐसा नहीं लगता कि article को अगर separate कर दिया जाए if we use these terms like this other represent two and article n हमेशा एक को दिखाता है भी आए एक pen दीजेगा give me a pen a और n एकी बात है in terms of the sound of the next term तो other दो को दिखाता है जैसा पहले mention किया आपने n आर्टिकल होने के नाते एक को represent कर सकता है I repeat यह मैं समझाने के लिए use कर रहा हूं इन दोनों को अगर कभी जोडेंगे तो minimum आपका answer तीन रहेगा I repeat other for two other for two an other एक और other है इसका मतलब दो से जादा हो जाएंगे and must be preferred for more than two तो grammatically these terms are used as reciprocal pronouns और reciprocal pronouns बट हाँ preference के तौर पर when it comes to very formal and British English our competitive English जब भी हम दो लोगों का जिकर करें वहाँ पर हमेशा each other को preference की जाएगा other represents two और जब दो से जादा की बात की जाए तो एक है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा, पांचवा, छटवा कितने भी हो सकते हैं वहाँ पर आप हमेशा one another use करें बहुत जल्दी देखते हैं कैसे in terms of examples में लेकिन हाँ, उससे पहले ध्यान रखेगा कि जब भी इनको use करने की बात की जाए तो हमेशा ये एक दूसरे पर रैसी प्रोकल याने के mutual understanding दिखा पाते हैं जरा अपनी भाशा के कुछ शब्द देखते हैं पर हम लोग friends हैं हम 12-15 लोगों का group है और हम जब भी पढ़ते हैं एक दूसरे की मदद करते हैं हम लोग 12-15 लोग है जब भी हम पढ़ते हैं एक दूसरे के साथ पढ़ते हैं अब एक दूसरे के साथ पढ़ना कुछ पार्ट मेरा रहा कुछ पार्ट आपका रहा इसी को mutual understanding में रखा जाता है we study together कहिए कई में लोगों के मन में doubt होगी together शब्दी भी तो होता है इस तरह से साथ साथ दिखाने के लिए together एक adverb है तो वो adverbs के chapter में mark की जाएगी लेकिन हाँ we help अब यहाँ पर मैं कहना चाहूँ each other one another तो हिंदी के according जो हमें बोल चाल की भाशा आती है हिंदी में एक दूसरे के लिए तो होता है but आशा रखता हूँ जितना मुझे आता है I hope so एक तीसरे के लिए तो नहीं होता I hope so आपका भी यही आंसर होगा कि हिंदी में एक दूसरे के लिए लिखना possible है यह बोलना पॉसिबल है तो यहाँ पर आप each other नहीं कह सकते आपको यहाँ पर one another कहना होगा I repeat, we help one another सुनने में हर चीज अच्छी लगती है तो we help each other, sounds good but now, we help one another लेकिन, हम दो लोग friends हैं बाकि सारे friends हमारे बाहर रहते हैं सिर्फ हम दो लोग यहाँ पर है he and I are friends remember, he and I are friends 2, 3, 1, 1, 2, 3, भूल तो नहीं गए जब भी order of pronounce mention करना हो अच्छी चीज़न दिखाने के लिए second person, third person and first person और बुरे चीज़न reflect करने के लिए first person, second person and third person तो जब मैंने खुद से ही सही बोला है वैसे, he and I second person है, नहीं, third person उसके बाद first person हम लोग दोस्त हैं he and I are friends I'm talking about just only two people अब जब दो के लिए कहोगे के हम लोग दोस्त हैं, हम दोनो जब हम पढ़ते हैं तो साथ मैं पढ़ते हैं we help अब ये दो के लिए हैं तो we help each other कहा जा सकता है आये देखते हैं इनको detailed versions पर now, have a look at these examples okay, आये नजब डालते हैं इन शब्दों पर जहां पर each other, one another जो हमें हिंदी में एक टर्म नज़र आता है एक दूसरे, not तीसरे के लिए English में कहां variations follow करता है the very first one the two brothers loved you can see the two brothers loved I repeat once again or again and again कि आप इनका ध्यान रखें कहां पर ये precise जाते हैं मैं last में जाने से पहले mention करूँगा कि इनके बीच distinctions कहां create होती है when it comes to standard English और जड़ा थोड़ा formal English को छोड़ दिया जाए किताबें जादा तर formal English पढ़ाती है तो वो rules and regulation strict है मैं पहले ही mention करूँ newspapers में जो अपना standard खुद रखते हैं आप दो के लिए one another पा सकते हैं या जादा के लिए each other पा सकते हैं उस वक्त तक हर हम confused हो यार सर ने तो पढ़ाया था ऐसा होता है भी मैं तो फिर भी advanced दिखा दूँगा आपको पट बुक में तो हमने यही पढ़ा था कि दो के लिए ऐसा होता है या जादा के लिए ऐसा होता है क्यों आरणो तो उसको बाद में देखते हैं पहले ये चीज़ नोटिस करते है वन इट कमस तो strict formal English competitive English the two brothers loved चुँकि यहाँ दो का जिक्र है तो दोनों भाई एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं तो यहाँ एक दूसरे mutual understanding तो आ गई न इसलिए इनका नाम reciprocal रखा गया था reciprocal रखा गया था the two brothers loved obviously each other not one another because जब आपने दो का जिक्र किया है you must mention each other लेकिन we all और we should all love हम सभी को एक दूसरे के for example if I say this sentence for our country हमें अपने देश में जगडा नहीं करना चाहिए हमें अपने देश में सब लोगों को एक साथ, एक मत, एक जुट होकर रहना चाहिए और हम शाएद दो लोग नहीं है एक परिवार भी दिखाऊगे तो चार-चाह लोग तो जरूर होते हैं और जादा को mention करने के लिए more than two we use one another तो we should all love not each other we'll prefer we should all love one another not each other the same variation he and I looked at हम लोगों ने एक दूसरे की तरफ देखा I can't say एक तीसरे की तरफ अगर दो से जादा हैं तब भी but हाँ English जरू प्रिसाइज रहेगी he and I looked at he and I दो लोग हैं दिखे order of pronoun भी फुल्फिल हो रहा है second person है यह ने third person two, three and thereafter first person one looked at we must say each other जब दो की बात की जाए आप each other को prefer की जाएगा तो he and I looked at each other अब एक दूसरे पर चिलाने लगे Hindi में तो मुझे वही बोलना होगा obviously यहां लिखा है six men वो छे लोग but मैं Hindi में तो नहीं बोल सकता न कि वो एक तीसरे पर चिलाने लगे एक चौथे पर Hindi में आप वही इस्तेमाल कीजे एक दूसरे पर but English लिखने वक उनकी प्रियरिटी रख लिजेगा the six men shouted not at each other but at one another the six men shouted at one another not each other the couple spoke to obviously couple हमेशा दो को represent करता है और दो के लिए preference वापस आपका each other पर आ जाता है so the couple spoke to उन्होंने एक दूसरे से बात करना शुरू किया they started talking to each other तो जब दो की बात की जाए वहाँ पर हमेशा each other को prefer की जाएगा the couple obviously represents two in general started speaking to each other or they spoke to each other all of them hate और सभी लोग एक दूसरे से नफरत करते हैं अब जैसा के पहले mention किया जा चुका है के all का अस्तमाल दो से जादा के लिए करते हैं अगर वो दो हों तो वहाँ पर बोथ का अस्तमाल होता है so all of them hate one another you have to say not each other I request not hard examples रखे गए हैं और इनके लिए कोई बहुत जादा बड़े examples भी नहीं आते चहां भी आएंगे आपको subject mention होगा दो की बात है दो से जादा की बात है अगर दो को preference है इच आदा जादा को है all love हम पूरे देश के अगर निवासी है एक परिवार अगर भी है तो उस केस में हमारे लिए हमेशा one another use करें because we are more than two he and I looked at each other because हम दो लोग हैं लेकिन the six men shouted at one another because दो से जादा हैं one another prefer कीजेगा the couple obviously representing two spoke to each other लेकिन all of them hate one another because वो जादा हैं वहाँ पर हमेशा one another को use करें बहुत बार रिपीट कर दिया आशा करता हूं कि जादा प्रॉब्लम नहीं होगी आगे बढ़ने जे पहले आप इन हैं लिख सकते हैं okay seems easy but have a look at these examples not a big task to deal with sir quite easy है na James and Mary दो लोग हैं they love each other we must say but do you know the difference between these terms when it comes to deep roots of grammar जैसा कही लोगो ना मुझे ग्रमें लिखा है कि आप जतना deep में जा रहे हैं please continue the same my dear I will always do the same thankful for your precious words at a first glance अगर इस चीज़ को देखा जाए कि James and Mary love each other one another तो मैं zero roots से अगर कहना चाहूं तो जिसको कुछ नहीं आता उसके लिए दोनों answers सही हैं भी each other Hindi dictionary में देखा एक दूसरे के लिए सही है James and Mary love each other one another जब dictionary में देखोगे वहाँ भी एक दूसरा लिखा मिलेगा Hindi में तो नहीं होते कि एक तीसरा, एक चौथा, एक पाँचवा तो वो भी सही है तो दोनों ही सही है थोड़ा सा हमने पढ़ा सीखा कि precisely अगर each other use करें तो दो को represent करता है one another जादा को represent करता है तब हमारा answer हुआ Mary and James or James and Mary love each other सही है सर नहीं इसमें one another गलत है अब मैं अगर यहां माग करूँ कि each other सही है तो you are सहमत और मैं कहूँ one another सही है तो फिर a सहमती नजर आजाएगी सर अभी तो आपने कहा है ऐसा होता है अगर मैं कहूँ यहां each other गलत है और one another सही है तो फिर Einstein और Shakespeare यहाद आते है Actually मैं हमेशा आपसे कहा होगा वापस कहना चाहूँ English grammar एक इंसान की देन नहीं है कई writers, कई grammarians का अपना-अपना मत होता है Majority किसके साथ चलती है We follow Because हमारी तो language है ही नहीं इंडिया में English बन रही है हलाकि हम भी बहुत English बनाते हैं अपने according कुछ भी ढाल लेते हैं But हाँ when it comes to grammar एक इंसान की देन English नहीं है I repeat कई लोग ऐसे हैं जिनका preference Majority नहीं के साथ है Majority का preference है कि each other कस्तमाल दो के लिए होना चाहिए One another का स्तमाल दो से जादा के लिए होना चाहिए नाम नहीं लूगा लेकिन हा एक writer ऐसे भी है जिन्होंने इस बात को बिलकुल और उनकी value है हम और आपकी बात नहीं कर रहा जिन्होंने इस बात को बिलकुल नकार दिया कि ऐसा कहीं भी लिखित में नहीं है पुराने historical uses में और formal part में कि इसका स्तमाल दो या जादा के लिए होना चाहिए ऐसा कुछ नहीं होता आपकी each other one another कहीं भी use कर सकते हैं कुछ ऐसे भी writers हैं दो से तीन जिनको मैंने पढ़ा जितना कि वो लोग लिखते हैं कि नहीं each other must be used for more than two one another must be used for two बिलकुल उल्टा और opposite बट हाँ majority of them का वही मत है कि when we talk about two people or things we use each other and when we talk about two or more we prefer one another तो अगर कभी life में लिखा मिलता है because honestly थोड़ा बहुत knowledge इतनी है magazines में जब देखोगे तो वहाँ competitive English के rules नहीं चलते जब हम the Hindu पढ़ते हैं या कोई standard newspaper अगर पढ़ते हैं तो वहाँ पर कई rules हमारे cross हो जाते हैं वहाँ आप देखिये न between कई उस दो से जादा के लिए जबकि हमारी books और हमारे exams आज भी वही चलाते हैं तो वहीं आपसे request है lifelong कभी भी आपको अगर ऐसा लिखा मिले कि the two people shouted at one another और वो magazine का part हो तो वहाँ हम error detection नहीं निकाल सकते गलत है काट कर हम लिख देंगे वो सही है फिर उस वक तक हमारे देवता जाकते हैं कि यार ये क्यों वलत हो गया ये कैसे सही हो गया तो वहाँ ध्यान रखेगा कि language एक इंसान के मत से नहीं चलती जिस writer ने वो चीजने लिखी है वो preference उनको देते हो या वहाँ से belong करते हो या उस बात को follow करते हो तो I repeat यहाँ पर answer कौन सा है तो चुकि ये advanced partner बोला है competitive English के हिससे में नहीं है आप यहाँ दोनों preference रख सकते हैं कोई आपको cross ना करें इस चीज़ के लिए both of them love each other both of them love one another both of these are correct बठाँ preference की बात करें तो हम भी वहीं पर हैं because हमारी native language तो बिलकुल नहीं है तो हमारा preference जाता है when we talk about two people of things we prefer each other तो preference के तौर पर I repeat preference के तौर पर James and Mary love each other बठाँ language में इसको भी preference है कि आप दो के लिए one another लगा सकते हैं एक नहीं कुछ writers नहीं जरूर mention किया है कि दो के लिए one another इस्तमाल किया जा सकता है तो यह रहत है आपके further use के लिए आप चाहें इस बात को ध्यान रखेगा So, finishing this part here of reciprocal pronouns और reciprocal pronouns precisely आप उसे reciprocal कहें that'll be better या फिर in terms of हमारे local pronunciation में हम उसे reciprocal तो कहते ही है दो के लिए आप each other prefer कीजे जादा के लिए one another prefer कीजे लेकिन हा जैसा अभी अभी आप से कहा अगर कभी life में लिखा मिलता है कि दो के लिए one another या जादा के लिए each other जो आपको बाखुबी दहिंदू में मिल जाएगा तो वहाँ पर confused रहों के ये कैसे है तो भई वो formal English नहीं चलाते वहाँ पर informal और majority of different parts भी use किये जा सकते हैं जब competition की बात आती है तो हम लोग strictly formal English follow करते हैं वहाँ पर आप दो के लिए each other one another जादा के लिए नेक्स वीडियो में आप देखे हैं that will be the last video of pronouns exclamatory pronouns आशर दिखाने के लिए pronoun इस्तमाल किये जा सकते हैं तो मुझे याद है क्या? तो मैं ये भी नहीं पता तो यहाँ पर जो आपने क्या इस्तमाल किया might be in the category of pronoun मुझे अभी answer नहीं पता लेकिन हाँ exclaim करने के लिए तो बहुत सारे शब्दा आते हैं ब्रावो, हुरे, अलास, वाउ फिर इन में और इन में डिफरेंस क्या है आप नेक्स वीडियो में देखेगा और हाँ, pronoun का test paper ready है आप very soon इस बात को देखें और अगर यह वीडियो first time की जगे बाद में देखा जा रहा है तो आपके लिए pronoun का test paper डल चुका है आप attempt करें और उसका solution देखें because एक वीडियो में I try to make सारी चीज़ों को possible कि जितनी varieties possible है pronoun के use से वो सारी में mention करूँगा और हाँ, पिछली बार की तरह, नाउन के paper की तरह pronoun का भी advanced part जरूर होगा तो वो देखें वहां तो we'll blow our hair away looking forward to seeing you in the next video for completing pronouns or till then keep supporting, keep watching English by Kabal Dev Sharma for complete English grammar without rules and regulations thank you झाल